Class 10th math objective question. देखिए पहला क्वेश्चन है हमारा, दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती है? बहुत सारा हो सकती है, यानी कि अनंत हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सी अभाज्य संख्या है जिसमें मतलब किसी से भाग नहीं लगे? तो उनतीस में किसी से भाग नहीं लगे, मतलब किसी के पहाड़ा में नहीं आएगा। ठीक है, जीरो पॉइंट तीन पर बारह है, यानी कि तीन बटा नौ हुआ, तीन बटा नौ कटा देंगे तो एक बटा तीन आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सात प्लस तीन रूट दो है, यानी कि इसमें रूट है, जो रूट में रहता है वह परिमेय संख्या होता है। आंसर हो जाएगा बी नंबर। परिमेय संख्या है जो मतलब रूट में नहीं रहता है वो परिमेय संख्या, ये भी रूट में, ये भी रूट में, ये भी रूट में है, ये रूट से बाहर हो जाएगा, चार के स्क्वायर है तो ये चार हो जाएगा, ये परिमेय संख्या, डी नंबर आंसर हो जाएगा। पाँच पंद्रह बीस के लौसा और मौसा का अनुपात बताना है, तो जब इसका हम लौसा निकालेंगे तो लौसा आ जाएगा साठ, और मौसा निकालना है, मौसा जब हम निकालेंगे तो आ जाएगा पाँच, तो हो जाएगा बारह पचे साठ और बाटा एक, बारह अनुपात एक, आंसर हो जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी पूर्णांक एम के लिए सम संख्या का मान होगा। हम एक दो तीन चार पाँच रखेंगे, देखेंगे किसमें सम आ रहा है, वही आंसर हो जाएगा। एक रखिएगा तीन हो जाएगा, विषम है। एक रखिएगा तो दो आ एक तीन आ जाएगा, विषम हो जाएगा। इसमें भी रखिएगा एक तो दो हो जाएगा, दो रखिएगा तो दो दूना चार हो जाएगा, तीन रखिएगा तो छः हो जाएगा, और चार रखिएगा तो चार दूना आठ, यानी कि इसमें जो है रखने पर मान जो है हमारा सम संख्या आ रहा है, तो सी नंबर आंसर हो जाएगा। पी और क्यू दो अभाज्य संख्या है तो उनका मौसा क्या होगा? जब अभाज्य संख्या होता है तो उसका मौसा एक होता है, आंसर हो जाएगा डी नंबर। जीरो और पचास के बीच विषम संख्या कितना होगा? तो उसके आधा तो पच्चीस आंसर हो जाएगा। इसमें से कौन अपरिमेय नहीं है? तो ये पर अपरिमेय है, अपरिमेय है, अपरिमेय है, ये वाला नहीं है क्योंकि ये ग्यारह के स्क्वायर है, रूट हट जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बारह नंबर, दशमलव पर शांत है। शांत उसी वही होता है जो नीचे दो पाँच बचे खाली फैक्टर करने पर, दो पाँच। जैसे हमारे इसको कटाएंगे तो दो पाँच तेईस पंद्रह, इसको कटाएंगे तो हो जाएगा ऊपर जो है तीन है खाली दो के फैक्टर, तो इसमें ए भी है और बी भी है, गलत से आंसर दिया है ये, या तो ये ऑप्शन गलत दे दिया है, दो को नहीं देना चाहिए इसको। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेरह नंबर। तेरह नंबर क्या क्वेश्चन है, सबसे छोटी अभाज्य और सबसे छोटी भाज्य संख्या का गुणनफल बताना है। तो हो गया इसका आंसर जो है चार, सबसे छोटी अभाज्य और सबसे छोटी भाज्य संख्या। ठीक है, अब है संख्या ए और अठारह का लस तथा मस दो है, तो ए का मान बताना। दो संख्या है ए और अठारह का लस तथा मस दो है, तो फार्मूला होता है लस गुणे मस, लस गुणे मस बराबर दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल और लस गुणे मस, ये जो है हमारा फार्मूला होता है। तो ए का मान जो है आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा चौदह नंबर का सी। एक आदमी चौबीस मीटर पश्चिम जाता है, चौदह मीटर पश्चिम जाता है, दस मीटर उत्तर जाता है, तो प्रारंभिक दूरी मतलब कि ये दूरी जो है निकाल देना है एच, ठीक है। तो चौबीस का स्क्वायर प्लस दस का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। इस तरह से हमारा आंसर आ जाएगा छब्बीस। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, छः बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार होगा, दशमलव प्रसार क्या शांत होगा, कटा देंगे, नीचे पाँच बचेगा। अभाज्य संख्या, इसमें से अभाज्य संख्या ग्यारह है, कौन अपरिमेय है बताना है। ये रूट से बाहर आ जाएगा, रूट से बाहर हो जाएगा, ये आपका अपरिमेय है, रूट से बाहर नहीं होगा। चार माइनस रूट तीन, ये आपका अपरिमेय संख्या है। तो इस वीडियो में आपको हम बीस गो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए हैं चैप्टर वन से। इसी तरह हर चैप्टर से आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए हैं। तो दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा।